हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। This is Kaif sir. आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल एनालिसिस करने वाला हूँ। जो मैथ्स का 2022 का पेपर था उसका मैं डिटेल एनालिसिस करने वाले इस वीडियो में। ऑलरेडी मैंने स्ट्रेटेजी वीडियो आपको बना दिया है, इसके ऊपर बना के चैनल पर अपलोड कर दिया है, तो वो आप देख लेना अगर आपने नहीं देखा है तो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट में वो पिन कर दिया जाएगा उसका लिंक, तो आप देख लेना। स्ट्रेटेजी मैंने बना कर रखा है, ओके, अपलोड हो गया ऑलरेडी, बहुत सारे बच्चों ने देख लिया है उस वीडियो को। ओके, सो यहाँ पे देखोगे ये जो हमारा मैथ्स मैथ्स का मार्च 2022 का जो पेपर है उसका हम लोग क्या करने वाले हैं, डिटेल पेपर एनालिसिस करने वाले हैं। Section A, section B and section C and section D का करेंगे। ये देखने के बाद आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको अपना पेपर कैसे स्टार्ट करना चाहिए, कौन से सेक्शन से स्टार्ट करना चाहिए। Because अगर आप सही सेक्शन से स्टार्ट करते हो, जो सेक्शन आपको अच्छी तरह से प्रिपेयर है, तो काफ़ी अच्छा स्कोर कर सकते हो और कुछ क्वेश्चन छूटेंगे नहीं। ओके, ठीक है, तो यहाँ पे देखोगे हमारा जो मैथ्स है नॉर्मली कैसा होता है, मैथ्स में मैथ्स वन है एंड मैथ्स टू है। ओके, मैं एम वन इंडिकेट करूंगा, आगे जब मैं यहाँ पे कुछ बताऊंगा तो एम वन मतलब maths one and M two मतलब मैथ्स टू। ओके, ठीक है, मैथ्स वन में हमारे चैप्टर्स कौन कौन से हैं, first chapter logic, matrices, trigo, POSL मतलब pair of straight line, vector, line plane and LPP. Okay, maths two में कौन से है, differentiation, AOD, application of derivatives and indefinite, I I मतलब इनडेफिनिट इंटीग्रेशन, डी आई मतलब definite integration, AODI, differential equation, PD मतलब प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन एंड बीडी मतलब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन। ओके, तो ये कुछ शॉर्टकट मतलब मैंने यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म लिखा है। ओके, तो आगे मैं यूज़ करने वाला हूँ। यहाँ पे हम लोग आते हैं सेक्शन ए पे। सेक्शन ए में क्या होता है, जैसे कि आप सबको पता रहेगा, सेक्शन ए में नो ऑप्शन मतलब कंपलसरी क्वेश्चंस होते हैं। ट्वेंटी मार्क का हमारा बेसिकली सेक्शन ए होता है मैथ्स में। ओके, तो मैथ्स में हमारा सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर जो वन होता है उसके अंदर वन टू एट सब क्वेश्चंस होते हैं, वन टू एट सब क्वेश्चंस होते हैं और एमसीक्यू टाइप का होता है। और हर एमसीक्यू जो होता है वो टू मार्क के लिए होता है। कितने मार्क के लिए? टू मार्क के लिए होता है। ठीक है, इसमें हमने फर्दर इसका एनालिसिस किया तो हमें पता चला कि जो मार्च टू जीरो टू का पेपर था उसमें M one, okay, M one के फोर क्वेश्चन थे, मैथ्स वन के फोर क्वेश्चन थे एंड मैथ्स टू के फोर क्वेश्चन थे। मैथ्स वन के फोर क्वेश्चन, मैथ्स टू के four question. Chapter wise analysis किया तो हमें क्या पता चला, लॉजिक एम वन में logic, trigo, L P, line and plane and vector. Okay, तो इसके एमसीक्यू क्वेश्चन थे। ओके, ये जो मैं यहाँ पे लॉजिक लिख रहा हूँ तो मतलब समझ लो एक बार लॉजिक लिखा तो मतलब सिर्फ एक ही क्वेश्चन है लॉजिक का। ओके, वापस अगर मैंने यहाँ पे कहीं लॉजिक लिखा तो समझ लेना दो क्वेश्चन आए। बट यहाँ पे देखो लॉजिक से एक क्वेश्चन, ट्रिगो से एक क्वेश्चन, लाइन एंड प्लेन से एक क्वेश्चन, वेक्टर से एक क्वेश्चन था। एम टू की बात करें तो एम टू में भी फोर क्वेश्चन थे, जिसमें से बेसिकली डिफ्रेंसिएशन से एक क्वेश्चन था, एओडी से एक क्वेश्चन एंड इनडेफिनेट इंटीग्रेशन से एंड प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन से एक क्वेश्चन। ओके, तो इसके ये हमारा बेसिकली एमसीक्यू थे, एट एमसीक्यू से टोटल, और ये चैप्टर से आए हुए थे। अभी हमने क्वेश्चन टू को एनालिसिस किया।
क्वेश्चन टू में आपको पता रहेगा बेसिकली वन टू फोर क्वेश्चंस होते हैं और वन मार्क का हर एक क्वेश्चन होता है। हर एक क्वेश्चन कितने मार्क का होता है, वन मार्क का होता है। इसका फर्दर एनालिसिस किया तो इसमें देखा कि एम वन से दो क्वेश्चन थे एंड एम टू से दो क्वेश्चन थे, टू क्वेश्चन थे। ओके, एम वन से तो जो एम वन से जो टू क्वेश्चन थे वो कौन से चैप्टर से थे, बेसिकली ट्रिगो, ट्रिगो से बेसिकली एक क्वेश्चन था and P O S L pair of straight line से एक क्वेश्चन था। एंड एम टू में हमने जब देखा तो एक था हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन से एक क्वेश्चन था बेसिकली एंड यहाँ पे इनडेफिनेट इंटीग्रेशन से एक क्वेश्चन था। तो ये बेसिकली हमारे क्या है सेक्शन टू के, ओके, मतलब सेक्शन ए, सेक्शन ए में क्वेश्चन टू का है। ओके, अगर आप पूरा सॉल्व करते हो इजी तरीके से, ओके, तो आप ट्वेंटी मार्क्स सेक्शन ए में इजीली गेन कर सकते हो, इजीली आप मिल सकता है। ओके, अभी आते हैं सेक्शन बी पे। Section B basically option with option होता है, इसमें आपको ऑप्शन मिलता है। सेक्शन बी कहाँ से स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर थ्री से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन तक होता है सेक्शन बी। ओके, टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, ट्वेल्व क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपको एट क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। एंड यहाँ पे हर एक क्वेश्चन कितने मार्क का होता है, टू मार्क के लिए होता है। हर एक क्वेश्चन कितना है, टू मार्क के लिए है। इसको हमने फर्दर एनालिसिस किया क्वेश्चन नंबर थ्री से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ओके, यानी कि टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन को हमने एनालिसिस कर रहे हैं। ओके, हमें पता नहीं है कि आप कौन से क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करोगे। आपको यहाँ पे ट्वेल्व में से एट भी कर सकते हो, नाइन भी कर सकते हो, और कौन से टाइप का करोगे we don't know. Okay, तो हमने यहाँ पे टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन का एनालिसिस किया है विथ ऑप्शन। ओके, हमने क्या देखा कि एम वन से कितने क्वेश्चन थे, six question and M two से सिक्स क्वेश्चन। नॉर्मली ऐसा है फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है, मतलब फिफ्टी परसेंट आपका जो भी क्वेश्चंस रहेंगे वो एम वन से आएंगे, फिफ्टी परसेंट क्वेश्चंस रहेंगे वो किससे आएंगे, एम टू से आएंगे आपके पेपर में। ओके, तो यहाँ पे एम वन में सिक्स क्वेश्चन, एम टू से बेसिकली सिक्स क्वेश्चन है। एम वन की अब बात करते हैं, एम वन में जो क्वेश्चन थे सिक्स क्वेश्चन कौन कौन से चैप्टर से थे। पहला जो क्वेश्चन था वो क्या था, लॉजिक से था, एक क्वेश्चन लॉजिक से, सेकंड ट्रिगो, उसके बाद मैट्राइसेस, उसके बाद एल लाइन इन प्लेन, उसके बाद वापस से ट्रिगो। देखो ट्रिगो मतलब दो बार यहाँ पे आ गया, वापस से trigo, then POSL, okay, pair of straight line. Okay, तो यहाँ पे हमारा जो एम वन से जो सिक्स क्वेश्चन आया उसमें से हमारा ये चैप्टर से बेसिकली क्वेश्चन आए जिसमें ट्रिगो से दो क्वेश्चन आ गए हैं टू मार्क में। ओके, ठीक है, अभी यहाँ पे M2 से कितने क्वेश्चंस आए हैं, सिक्स क्वेश्चन आए। ओके, यहाँ पे भी देखोगे तो एओडी हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो एओडी से था, application of derivatives and differential, यहाँ पे हमारा था डेफिनेट इंटीग्रेशन से था, then differential equation, उसके बाद एओडी अगेन, उसके बाद हमारा definite integration and BD. Okay, तो यहाँ पे भी आप देखोगे एओडी से दो क्वेश्चन आए हैं टू मार्क में। ओके, एंड यहाँ पे हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन से भी कितने आए, दो क्वेश्चन आए हैं for what two mark. Okay, for what two mark. Okay, तो ऐसे हैं। यहाँ पे आप नॉर्मली ऐसे ही होता है, अगर देखोगे चैप्टर वाइज जो मार्क्स आपको मिला है, मतलब हर चैप्टर से कितने मार्क्स से क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो उसके हिसाब से जो बोर्ड में पेपर पैटर्न बनता है तो ऐसे ही वो लोग मतलब डिसाइड करते हैं। तो इसके हिसाब से आप अगर आप करते हो तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आपको। ओके, अभी हम लोग आते हैं सेक्शन सी पे, विथ ऑप्शन होता है। सेक्शन सी क्या होता है, विथ ऑप्शन होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर 15 से क्वेश्चन नंबर 26 तक हमारा रहता है। टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, अगेन 12 क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपको 8 क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। अगर आप यहाँ पे पूरे क्वेश्चन सॉल्व करते हो तो पर क्वेश्चन यहाँ पे देखोगे आपको कितना मार्क्स है, यहाँ पे 3। ओके, पर क्वेश्चन कितना है, 3 मार्क्स। पूरे क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करोगे तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर मार्क्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ओके ओके, तो यहाँ पे ऐसा है, यहाँ पे थ्री मार्क पर क्वेश्चन होता है। यहाँ पे हमने फर्दर एनालिसिस किया क्वेश्चन नंबर 15 से क्वेश्चन नंबर 26 का, ट्वेंटी सिक्स तक। ओके, तो इसमें हमने देखा कि एम वन से अगेन सिक्स क्वेश्चन थे, एम टू से अगेन सिक्स क्वेश्चन थे। ओके, तो यहाँ पे एम वन से जो सिक्स क्वेश्चन आए हैं, एम वन से जो सिक्स क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं, उसमें से हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन था ट्रिगो था। ट्रिगो से मोस्टली क्वेश्चन होते ही हैं। ट्रिगो से बेसिकली फर्स्ट क्वेश्चन था थ्री मार्क के लिए। सेकंड जो था वो पीओएसएल, मतलब हमारा पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन से था, जो कि थियरम था। थियरम, ओके, थियरम इंपॉर्टेंट है, आप सभी लोग कर लेना। उसके बाद लाइन एंड प्लेन से क्वेश्चन था, वेक्टर से वेक्टर से क्वेश्चन था, फिर से वेक्टर से क्वेश्चन था। ओके, थ्री मार्क वाले क्वेश्चन में एम वन से, तो वेक्टर पहले था, फिर से वेक्टर था, उसके बाद इसमें थियरम था, उसके बाद यहाँ पे एल लाइन एंड प्लेन के लिए था। तो यहाँ पे आप देख रहे हो हमारा जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्टीन से ट्वेंटी सिक्स में जो एम वन से सिक्स क्वेश्चन है, उसमें से बेसिकली लाइन एंड प्लेन के दो क्वेश्चन है, वेक्टर के दो क्वेश्चन है, लाइन एंड प्लेन के दो क्वेश्चन है, वेक्टर से दो क्वेश्चन है, थ्री थ्री मार्क के लिए। ओके ओके, तो यहाँ पे फोर क्वेश्चन तो बेसिकली मेरे ख्याल से लाइन एंड प्लेन से ही आ गए हैं। ओके, यहाँ पे देखोगे फोर क्वेश्चन क्या है, लाइन प्लेन, प्लेन से ही आ गए थ्री मार्क के लिए। अभी हम लोग आते हैं एम टू पे। एम टू पे भी देखोगे बच्चों यहाँ पे तो कैसा है, सिक्स क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन डिफरेंशिएशन से, सेकंड सेकंड हमारा इनडेफिनिट इंटीग्रेशन से है, थर्ड हमारा यहाँ पे डिफरेंशियल इक्वेशन से है, डी आई डी मतलब हमारा डिफरेंशियल इक्वेशन। ओके, उसके बाद एओडी से आया, एओडी से थ्री मार्क में कौन सा आया, वर्ड प्रॉब्लम आया। ओके, तो ये आप ध्यान में रखना, मोस्टली थ्री मार्क में एओडी से वर्ड प्रॉब्लम ही पूछे जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे पीडी है और बीडी है। ओके, तो इससे क्वेश्चन आया, तो इसमें मेरे ख्याल से रिपीट नहीं हुआ है, बट यहाँ पे देखोगे vector and line and plane जो होता है बोर्ड वाला वो काफ़ी ज़्यादा you know favourite chapter है। ओके, और ज़्यादा मार्क्स भी कैरी करता है, तो ये आप अच्छी तरह से देख लेना। जो थियरम है वेक्टर में और लाइन प्लेन में वो आप अच्छी तरह से कर लेना। ओके, थियरम्स के वीडियोस अपलोडेड हैं चैनल पे, वो आप देख लेना, रेफर कर लेना। ओके, अभी आते हैं सेक्शन डी में। अगेन सेक्शन डी क्या होता है, विथ ऑप्शन होता है। विथ ऑप्शन होता है, कौन से क्वेश्चन से स्टार्ट होता है, क्वेश्चन नंबर 27 से 34 तक हमारा बेसिकली सेक्शन डी होता है। ओके, सेक्शन डी होता है। टोटल कितने क्वेश्चंस होते हैं, एट क्वेश्चंस होते हैं, जिसमें से आपको फाइव क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं। पर क्वेश्चन फोर मार्क का होता है। ये क्वेश्चन अगर आप ये फाइव क्वेश्चन अगर अच्छी तरह सॉल्व कर लेते हो तो इस बेसिकली पर्टिकुलर सेक्शन में आपको ट्वेंटी मार्क इजीली मिल सकता है। ओके, ठीक है, एट में से फाइव आपको करना है। अभी हमने ये बेसिकली जो एट क्वेश्चन है विथ ऑप्शन उसका एनालिसिस किया, तो हमने देखा कि बेसिकली फोर क्वेश्चन एम वन से है and four question M two. Okay, as usual. उसके बाद यहाँ पे देखोगे जो एम वन का फर्दर हमने देखा चैप्टर वाइज एनालिसिस किया, एम वन में जो फोर क्वेश्चन आए थे तो उसमें देखा फर्स्ट क्वेश्चन लॉजिक से है, और भी लॉजिक में आपको मोस्टली क्या होता है, प्रूफ पूछेगा, प्रूफ पूछेगा विदाउट यूजिंग और ट्रूथ टेबल, यानी कि लॉस का आपको यूज करके यहाँ पे करना रहता है। ओके, नॉर्मली ऐसे ही रहता है। अगर लॉजिक से पूछेगा ना फोर मार्क में तो समझ लेना वहाँ पे ट्रूथ, वहाँ पे विदाउट यूजिंग ट्रूथ टेबल, यानी कि लॉस का यूज होने ही वाला है। ओके, ये आप देख लेना। मैट्राइसेस में मोस्टली आपको रिडक्शन मेथड से रिलेटेड पूछेगा या तो इन्वर्जन मेथड से, ओके, या फिर वर्ड प्रॉब्लम में भी आएगा तो वहाँ पे तो रिडक्शन मेथड ही आप यूज़ करना। ओके, तो ये रहेगा मैट्राइसेस में। यहाँ पे वेक्टर में देखोगे वेक्टर वापस आया है, यहाँ पे वेक्टर एंड एलपीपी आया है। तो यहाँ पे वेक्टर में हमारा थ्योरम पूछा है, वेक्टर से फिर से पूछा है, फोर मार्क में थ्योरम पूछा है। लाइन यहाँ पे एलपीपी आया है, एलपीपी में ये फिक्स है, एलपीपी तो आता ही है मैथ्स वन से फोर मार्क में एलपीपी फिक्स है, ये आप कर लेना, ठीक है। ओके, तो ये हमारे बेसिकली मैथ्स वन से फोर क्वेश्चन पूछे गए थे। वेक्टर से आप एक थ्योरम तो आता ही है नॉर्मली, एंड लाइन यहाँ पे हमारा एलपीपी से बेसिकली एक क्वेश्चन रहता है। अभी यहाँ पे M2 में देखेंगे हम लोग, यहाँ पे M2 में भी फोर क्वेश्चन है। फोर क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन डिफरेंशिएशन से है, जो कि क्या है, थ्योरम है। uh, यहाँ पे इनडेफिनेट इंटीग्रेशन से है, जो कि क्या है, थ्योरम है। Then AODI, application of definite integration, application of definite integration से फोर मार्क में यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। फोर मार्क में डायरेक्टली यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। और यहाँ पे हमारा DI यानी कि डेफिनेट इंटीग्रेशन से क्वेश्चन पूछा गया है। ओके, डेफिनेट इंटीग्रेशन से यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये सारे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप अच्छी तरह से यहाँ पे कर लेना, आप अच्छी तरह से यहाँ पे कर लेना। बाकी यहाँ पे जितने भी मैंने यहाँ पे चैप्टर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आए यहाँ पे मैंने बता दिया है, ठीक है, यहाँ पे आप बता दिया है। आप जो भी आपका इसमें स्ट्रॉन्ग पार्ट है, जो भी सेक्शन में आपको लगता है कि आप अच्छी तरह से स्कोर कर सकते हो। ओके, फॉर एग्जांपल आपको अगर सेक्शन डी अगर आपका स्ट्रॉन्ग है, मतलब सेक्शन डी में जो फोर मार्क क्वेश्चन है अगर अच्छी तरह से आपने प्रिपेयर किया है, सारे थ्योरम्स अच्छे याद है, तो पहले वो स्टार्ट कर सकते हो। सेक्शन बी में, सेक्शन बी या सी में भी जो क्वेश्चन है वो अगर आपको लगता है, ओके, अगर वेक्टर लाइन प्लेन अगर अच्छी तरह से आपको प्रिपेयर है तो वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो। It's up to you, okay, it's up to you. Okay, इसका हमने थोड़ा और फर्दर एनालिसिस किया, मतलब थोड़ा मैंने इसको समरी जैसा समझ लो बनाया इसका। देखो लॉजिक से थ्री क्वेश्चन आए हैं सेवन मार्क के लिए, मतलब टोटल कितना हो जाए सेवन मार्क के लिए हमारा वन मार्क, टू मार्क और फोर मार्क के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैट्राइसेस से बेसिकली टू क्वेश्चन आए सिक्स मार्क्स के लिए और यहाँ पे टू मार्क और फोर मार्क के लिए। ओके, ट्रिगो से फोर ट्रिगो से बेसिकली फोर क्वेश्चन आए, ओके फोर क्वेश्चन आए ये जो पेपर था। ओके, ट्रिगो से फोर क्वेश्चन एट मार्क के लिए था। PSL, okay, pair of straight line से थ्री क्वेश्चन आए हैं, ओके थ्री क्वेश्चन आए हैं सिक्स मार्क्स के लिए। ओके, एंड यहाँ पे हमारा वेक्टर से बेसिकली फोर क्वेश्चन आया है ट्वेल्व मार्क के लिए, फोर क्वेश्चन ट्वेल्व मार्क के लिए। लाइन एंड प्लेन के लिए फोर बेसिकली क्वेश्चन आया टेन मार्क के लिए, यहाँ पे मार्क्स दिया गया। ओके, यहाँ पे एलपीपी से बेसिकली एक ही क्वेश्चन आएगा फोर मार्क के लिए आना ही वाला है, ठीक है। उसके बाद हमने मैथ्स टू का देखा, मैथ्स टू में बेसिकली डिफरेंशिएशन से थ्री क्वेश्चन है नाइन मार्क के लिए, यहाँ पे basically two mark three mark and four mark के लिए था। ओके, एओडी से three three question, okay AOD से थ्री क्वेश्चन सेवन मार्क के लिए, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन से फोर क्वेश्चन टेन मार्क के लिए, एंड डेफिनेट इंटीग्रेशन, ओके यहाँ पे हमारा डेफिनेट इंटीग्रेशन से थ्री क्वेश्चन नाइन मार्क के लिए, और यहाँ पे Okay, differential equation. Okay, तो डिफरेंशियल इक्वेशन में बेसिकली टू क्वेश्चन फाइव मार्क के लिए, पीडी से two two question five mark के लिए एंड बीडी से टू क्वेश्चन फाइव मार्क के लिए। यहाँ पे हमारा uh, uh, यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफ डेफिनेट इंटीग्रेशन का नहीं लिखा है, बट यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया है। ओके, यहाँ पे ऑलरेडी मैंने यहाँ पे बताया है लास्ट में कि एक क्वेश्चन यहाँ पे आया है, लास्ट में देखोगे फोर मार्क के लिए। ओके, फोर मार्क के लिए ए ओ डी आई से यहाँ पे आया है वन वन क्वेश्चन। ओके, इसके अलावा यहाँ पे ऊपर भी रहेगा, ठीक है। तो ऐसा है नॉर्मली, नॉर्मली ऐसा है, ये आप देख लो अच्छी तरह से, इसको रिफ़र कर लो, इसको अच्छी तरह से आप रिफ़र कर लो। कोई भी डाउट डिफिकल्टी आता है तो आप कमेंट सेक्शन में बताओ, so that we can discuss on it. Till then keep practicing, keep learning, bye, all the best.